हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है RK classes YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम संस्कृति तथा शिक्षा टॉपिक के अंदर संस्कृति का अर्थ, संस्कृति और शिक्षा में संबंध और संस्कृति का शिक्षा पर प्रभाव, इन सभी को हम लोग डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे। यदि ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। संस्कृति शब्द व्यापक अर्थ में प्रयुक्त होता है। इसकी व्युत्पत्ति तो संस्कार से है। संस्कृति में अनेक नए नए तत्व आकर जुड़ते रहते हैं। यह सच है कि जिसमें अच्छे संस्कार हो उसके व्यवहार और आचरण में ऐसी उत्कृष्ट बातें आ जाती हैं जिनके कारण उसे सभी पसंद करते हैं। अब जिसके अंदर अच्छे संस्कार होंगे तो उसके व्यवहार, आचरण, इसमें ऐसी बातें आ जाएंगी जिसके कारण सभी लोग उसको पसंद करेंगे और ऐसा जो व्यक्ति है उसको सुसंस्कृत माना जाता है। अतः संस्कृति व्यक्ति के ऊपर अच्छे संस्कार डालती है। इसका शाब्दिक अर्थ कल्चर, देखिए इसको हम लोग इंग्लिश में कल्चर बोलते हैं और ये लैटिन के शब्द कल्ट्यूरा से निकला है। संस्कृत शब्द जो है, संस्कृति शब्द है, इसको तीन अर्थों आएगा यहाँ पर, तीन अर्थों में स्पष्ट किया जा सकता है इस शब्द को। पहला है साहित्यिक अर्थ, दूसरा है नैतिक अर्थ और तीसरा है समाजशास्त्रीय अर्थ। इनको हम लोग अलग-अलग डिस्कस करेंगे आगे। सबसे पहले साहित्यिक अर्थ में संस्कृति जीवन का प्रकाश और कोमलता है। इतिहासकारों ने देश या समाज के कलात्मक तथा बौद्धिक विकास को ही संस्कृति माना है। तो ये हो गया इसका साहित्यिक अर्थ। दूसरा नैतिक अर्थ, इसमें संस्कृति शब्द का अर्थ नैतिक, आध्यात्मिक तथा बौद्धिक विकास के रूप में करते हैं। यहाँ पर बौद्धिक आएगा। फिर तीसरा समाजशास्त्रीय अर्थ रूप में, समाजशास्त्रीय के रूप में इसका क्या अर्थ है? संस्कृति मानव द्वारा निर्मित वह संपूर्ण वातावरण माना जाता है जिसमें वह रहता है। मतलब हमारे द्वारा बनाया हुआ पूरा वातावरण जिसमें हम रहते हैं, सोच विचार करते हैं, काम करते हैं, अपनी समस्त प्रकार की जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरा करते हैं और गुणों, आदर्शों, प्रथाओं, परंपराओं आदि को सीखते हैं। अर्थात संपूर्ण सामाजिक विरासत ही संस्कृति है। ये इसका तीसरा अर्थ है समाजशास्त्रीय रूप में। इसके बाद हम लोग संस्कृति की परिभाषा देखते हैं। संस्कृति शब्द के अर्थ को स्पष्ट करते हुए कुछ विद्वानों ने इसकी परिभाषा दी है। पहली है एलवुड का विचार। देखिए एलवुड ने क्या कहा है संस्कृति को। संस्कृति में एक और मनुष्य की संपूर्ण भौतिक सभ्यता जैसे कि औजार, शस्त्र, औद्योगिक विधि सम्मिलित होती है। तो संस्कृति में एक और भौतिक सभ्यता, औजार, शस्त्र, औद्योगिक विधि सम्मिलित होती है और दूसरी ओर अभौतिक अथवा आध्यात्मिक सभ्यता जैसे भाषा, साहित्य, कला, धर्म, नैतिकता, नियम एवं सरकार शामिल होती है। तो ये एलवुड का विचार है। आगे है मैथ्यू आर्नल्ड का विचार। तो मैथ्यू आर्नोल्ड ने क्या कहा है? सर्वोत्तम विचार एवं ज्ञान संस्कृति है। सर्वोत्तम विचार एवं ज्ञान संस्कृति है। ओटवे का क्या विचार है? समाज की संस्कृति का अर्थ है समाज की संपूर्ण जीवन विधि। आगे है वाइट हेड। इन्होंने क्या कहा है? संस्कृति एक प्रतीकात्मक, निरंतर संचयी और प्रगतिशील प्रक्रिया है। संस्कृति एक प्रतीकात्मक, निरंतर संचय और प्रगतिशील प्रक्रिया है। आगे देखते हैं संस्कृति और शिक्षा का घनिष्ठ संबंध। तो संस्कृति और शिक्षा के बीच में घनिष्ठ संबंध होता है। तो इनके बीच में घनिष्ठ संबंध है। संस्कृति के बिना शिक्षा का और शिक्षा के बिना संस्कृति का कोई अस्तित्व नहीं हो सकता। शिक्षा द्वारा ही संस्कृति आदिकाल से पनपती है और उसे संस्कृति को सुरक्षित रखा है। उसी ने संस्कृति को, देखिए हम लोग शिक्षित हैं तो शिक्षा के द्वारा ही हम लोग अपने पूर्वजों की जो कैसे वे जीवन जीते थे, क्या उनका रहन सहन, खान पीन, सारी चीज़ें उनको, उनकी हम लोग पता कर सकते हैं। तो संस्कृति की जो जानकारी है वो शिक्षा के माध्यम से ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है, संचारित होती है, वो सुरक्षित रहती है।
अतः इस संदर्भ में शिक्षा दो प्रमुख कार्य करती है। पहला, संस्कृति की रक्षा करना और दूसरा, संस्कृति को पल्लवित पुष्पित करते हुए उसमें प्रगति करना। इसी तरह संस्कृति में शिक्षा के लिए बहुत कुछ निहित है। अब संस्कृति के अंदर भी शिक्षा के लिए बहुत कुछ निहित है। कैसे है कि जो सामाजिक जीवन है वो शिक्षा के द्वारा प्रभावित होता है और शिक्षा स्वयं सामाजिक जीवन के द्वारा अनुशासित होती है। जो शिक्षा है वो क्या होता है, उसके अंदर जो भी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं तो समाज की क्या ज़रूरतें हैं, समाज क्या चाहता है या समाज की क्या संस्कृति है, इन सबको ध्यान में रखकर शिक्षा दी जाती है। प्रत्येक व्यक्ति किसी विशिष्ट संस्कृति में पैदा होता है जो उसे एक निश्चित व्यवहार प्रतिमान प्रदान करती है और जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में उसके व्यवहार का मार्गदर्शन करती है। हम सब की कोई ना कोई संस्कृति होती है और वो हमारे व्यवहार को जो है वो प्रतिमान करती है या हमारे व्यवहार में भी झलकती है। जीवन के जो अलग अलग क्षेत्र हैं वहाँ पर हम कैसा व्यवहार करेंगे तो ये हमारी संस्कृति से जो हम लोग सीखते हैं। थियोडोर ब्रामेल्ड के कथन अनुसार शिक्षा संस्कृति की प्रत्यक्ष उपज है और यह शिक्षा को केवल उसके उपकरण तथा अन्य सामग्री ही प्रदान नहीं करती, बल्कि उसके अस्तित्व का उसको अस्तित्व को तार्किक आधार भी प्रदान करती है। जो शिक्षा है वो संस्कृति की क्या है, उपज है और शिक्षा को केवल उपकरण या अन्य सामग्री ही नहीं देती, बल्कि अस्तित्व मतलब शिक्षा जो संस्कृति है ना वो शिक्षा की बहुत ज़्यादा मदद करती है, शिक्षा में मदद करती है। मतलब संस्कृति शिक्षा में मदद करती है, उसके लिए उपकरण सामग्री तो करती ही है उपलब्ध, इसके अलावा तार्किक आधार भी उसको प्रदान करती है। शिक्षा ही संस्कृति का संदेश एक देश से दूसरे देश को देती है। संक्षेप में संस्कृति के कार्य अथवा व्यक्ति को उसका योगदान निम्नलिखित है। अब देखिए, संस्कृति जो होती है वो क्या-क्या काम करती है। पहला है प्राकृतिक परिवेश से समायोजन। अब संस्कृति के कारण ही हम लोग जो नेचुरल एनवायरनमेंट होता है उसमें अपने आप को एडजस्ट करते हैं।
अब हमारे, अब अपने आसपास देखिए, हर जगह की अलग अलग संस्कृति है। हमारा जो देश है वो विभिन्नता का देश है। कहीं पर पहाड़ी एरिया है, कहीं रेतीला है, कहीं कैसा, तो यहाँ पर विभिन्नता हमें मिलती है। मनुष्य हर जगह किसी ना किसी प्रकार से प्राकृतिक परिवेश में रहता है। मतलब हमारा हर जगह प्राकृतिक परिवेश होता है और इस परिवेश से समायोजन करने के बिना हम लोग अपना जीवन चला ही नहीं सकते। परिवेश से समायोजन की प्रक्रिया में वे सभी नए आविष्कार हैं जो संस्कृति के महत्वपूर्ण अंग माने जाते हैं। प्राकृतिक परिवेश की भिन्नता के कारण भिन्न भिन्न मानव समूहों में संस्कृति में अंतर हो जाते हैं। भारत में विभिन्न प्राकृतिक परिवेश में अलग अलग जनजातियाँ निवास करती हैं और इसी आधार पर उनके व्यवहार में भिन्नता पाई जाती है। तो देखिए यहाँ पर हमने ये पढ़ा है कि जो संस्कृति है ना, वो परिवेश के साथ समायोजन हमें सिखाती है। इसके बाद आगे देखते हैं संस्कृति की निरंतरता। इसके बाद आगे देखते हैं संस्कृति की निरंतरता। शिक्षा का अन्य कार्य संस्कृति की निरंतरता को बनाए रखना है। यह सांस्कृतिक परंपराओं, रीतियों तथा अनुभवों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचारित करती है। सांस्कृतिक परंपराओं की निरंतरता किसी राष्ट्र के जीवन की अनिवार्य शर्त है। तो जो शिक्षा है ना, वो संस्कृति की जो कंटिन्यूटी है उसको बनाए रखती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में उसको पहुंचाती है। आगे है व्यक्तित्व का विकास। व्यक्तित्व मनुष्य के व्यवहार के प्रतिमान से स्पष्ट होता है। मतलब हम कैसा व्यवहार कर रहे हैं उससे हमारी जो पर्सनालिटी है उसका पता लग जाता है। मानव व्यवहार अपने परिवेश की संस्कृति पर प्रभाव डालता है। मतलब हमारा जो व्यवहार है, हम कैसा व्यवहार करेंगे, वो हमारे आसपास की जैसी संस्कृति होगी उसी के हिसाब से हम लोग अपना व्यवहार करते हैं। मानव शक्तियों ने अनेक अध्ययनों से यह बात स्पष्ट कर दी है कि भिन्न भिन्न संस्कृतियों में पाए जाने वाले भेद के अनुसार भिन्न भिन्न समाज में मूल जो व्यक्तित्व है उसमें उसका जो प्रतिमान है उसमें भेद पाया जाता है। मतलब अलग अलग जो संस्कृतियाँ हैं उसके कारण लोगों के अंदर अलग अलग व्यक्तित्व पाया जाता है। भारतीय मनुष्यों के व्यक्तित्व पर भारतीय संस्कृति की और पाश्चात्य मनुष्य हैं उनके व्यक्तित्व पर पाश्चात्य संस्कृति की स्पष्ट छाप देखी जा सकती है। संस्कृति व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, नैतिक और सौंदर्यात्मक जितने भी हमारे पहलू हैं, सभी पहलुओं को प्रभावित करती है। व्यक्तियों के प्रयासों से संस्कृति में महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं। तो यहाँ पर हमने ये पढ़ा है कि जो संस्कृति है वो व्यक्तित्व को प्रभावित करती है। जैसी संस्कृति होगी वैसा ही हम लोग व्यवहार करेंगे, वैसी ही हमारी पर्सनैलिटी होगी। आगे है संस्कृति का संरक्षण। शिक्षा का एक महत्वपूर्ण कार्य सांस्कृतिक जो विरासत है उसका संरक्षण करना है। इसके बिना सांस्कृतिक विरासत नहीं बच सकती। स्कूल में जो विद्यार्थी होते हैं उनमें सांस्कृतिक गुणों का विकास करता है। स्कूल क्या करता है? विद्यार्थियों के अंदर सांस्कृतिक गुणों का विकास करता है। परसीनन ने शिक्षा के इस संरक्षणात्मक कार्य पर बहुत बल दिया है। उनके विचार अनुसार किसी भी राष्ट्र के स्कूल का विशिष्ट कार्य है उसकी आध्यात्मिक शक्ति को दृढ़ बनाना है, उसकी ऐतिहासिक निरंतरता को बनाए रखना है, उनकी भूतपूर्व उपलब्धियों को सुरक्षित रखना है और उसके भविष्य को सुनिश्चित बनाना है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग कुछ पॉइंट संस्कृति के पढ़ रहे हैं कि कुछ शिक्षा के पढ़ रहे हैं कि शिक्षा क्या रोल अदा करती है और संस्कृति क्या करती है, क्योंकि हम लोग इनमें संबंध देख रहे हैं ना, तो दोनों के मिक्स पॉइंट चलेंगे। आगे हम लोग शिक्षा के अलग से भी पढ़ेंगे इसी वीडियो के अंदर। देखिए समाजीकरण, समाजीकरण की प्रक्रिया में संस्कृति का महत्वपूर्ण योगदान है। इसीलिए भिन्न भिन्न समाज में व्यक्तिकरण के समाजीकरण की मात्रा और दिशाओं में भेद पाया जाता है। तो सभी की जो संस्कृति होती है वो अलग अलग होती है, इसी कारण जो समाजीकरण की जो मात्रा है, दिशा है, इसमें भी अलग अलग भिन्नताएं पाई जाती हैं। अब हर समाज का एक इथोस होता है, एथोस होता है, जो कि विभिन्न माध्यम से व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। रोल्फ लिंटन के अनुसार व्यक्ति तीन प्रकार से संस्कृति के अंगों में भाग ले सकता है। कैसे है? सबसे पहले सार्वभौमिक रूप से संस्कृति में भाग ले सकते हैं हम लोग, अर्थात उन आदतों, विचारों और संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं को अपनाता है जिसमें समाज के सभी प्रौढ़ व्यक्तियों के व्यवहार में पाए जाते हैं। मतलब पहला जो है वो यहाँ पर सार्वभौमिक रूप में हम लोग संस्कृति में भाग ले सकते हैं। इसमें हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि हमारे समाज के अंदर जो प्रौढ़ लोग हैं, मतलब जो हमारे से बड़े लोग हैं, उनमें क्या व्यवहार पाया जाता है। तो हम लोग वहाँ से जो समाज के अंदर आदतें, विचार, जो चीज़ें होंगी ये इनको हम लोग अडॉप्ट कर लें। इसके बाद देखिए दूसरा आता है कि व्यक्ति विशेष से संस्कृति के अंगों में हम लोग भाग लेते हैं। कैसे? इसमें संस्कृति के उन तत्वों को हम लोग ग्रहण करते हैं जो समाज के विशिष्ट अंग, विशिष्ट व्यवस्था अथवा विशिष्ट लिंग वाले व्यक्ति, मतलब कोई विशिष्ट व्यक्ति है उसके अंदर जो चीज़ें हैं हम लोग उसको सीखेंगे। और तीसरा है व्यक्ति वैकल्पिक रूप से संस्कृति के अंगों में भाग लेता है, अर्थात व्यक्ति के उन व्यक्ति उन तत्वों को अपनाता है जो समाज के कुछ गिने चुने लोग ही जिन चीज़ों को अपनाते हैं, उनको व्यक्ति जो है सीखता है। संस्कृति के अंगों में भाग लेने के जो वैकल्पिक रूप है उसमें मनुष्य में व्यक्तियों में अंतर देखा जा सकता है। उपरोक्त कथन से रोल्फ के अनुसार मनुष्य की तीन अवस्थाएं व्यक्ति को अपनी तरह से सुसंस्कृत बनाते हैं। मतलब पहले में हम लोग जो हमसे हमारे से बड़े हैं कुछ कॉमन चीज़ें अपनाएंगे, दूसरे में हम लोग विशिष्ट चीज़ें, और तीसरी में तीसरी में हम लोग क्या करेंगे, कुछ जो मतलब कुछ लोग जो स्पेशल लोग होंगे ना, जो व्यक मतलब कि हम लोग कुछ ऐसे गुण देखेंगे जो किसी व्यक्ति में ही पाए जाते हैं, सभी में नहीं पाए जाते, उनसे भी हम लोग कुछ चीज़ें सीखते हैं। मतलब अपने समाज में हम ये देखेंगे ज़्यादातर लोग किसे अप, किन चीज़ों को अपना रहे हैं, फिर कुछ विशेष व्यक्ति किन चीज़ों को अपना रहे हैं, या कुछ ऐसे गुण जो कुछ लोगों के अंदर ही पाए जाते हैं, उनको फिर हम लोग क्या करते हैं, उनको अपने अंदर जो है उनको अपना लेते हैं। मतलब आगे है संस्कृति का विकास। संस्कृति क्या करती है, शिक्षा संस्कृति के सुधार एवं विकास में भी सहायता करती है। यह बेहतर और सुखी समाज की स्थापना में मदद करती है।
इसके बाद देखिए डी जे कैनन का एक विचार है, यदि प्रत्येक पीढ़ी को वही सीखना पड़े जो तो उसके जो उसके पूर्वजों ने सीखा है, यहाँ पर जो आएगा, तो किसी प्रकार का बौद्धिक और सामाजिक विकास संभव नहीं हो सकेगा और वर्तमान समाज की स्थिति तथा पत्थर युग के समाज के बीच में कोई भी अंतर नहीं रहेगा। मान लो हम लोग वही चीज़ें सीखेंगे जो हमारे पूर्वजों ने सीखी है, तो उस समय में और अब के समय में कोई डिफरेंस ही नहीं रहेगा। इसके बाद आगे देखते हैं, नए सांस्कृतिक प्रतिमान देखते हैं। तो शिक्षा केवल संस्कृति का हस्तांतरण ही नहीं करती, बल्कि संस्कृति के नए प्रतिमानों का निर्माण भी करती है। यह संस्कृति में परिवर्तन लाती है। नए ज्ञान के निर्माण के लिए यह सांस्कृतिक परिवर्तन अत्यंत आवश्यक है। मतलब जो शिक्षा है वो केवल जो संस्कृति है उसको ट्रांसफ़र ही नहीं करती, वो क्या करती है, उसके जो नए प्रतिमान है, जो नया पैटर्न है, उसको भी शिक्षा बनाती है। उसके अंदर टाइम के हिसाब से संस्कृति में कुछ ना कुछ शिक्षा चेंजेस लाती है। अब देखिए, संस्कृति शिक्षा के निम्नलिखित पक्ष पर प्रभाव डालती है। अब संस्कृति शिक्षा के कौन कौन से पक्षों के ऊपर क्या क्या प्रभाव डालती है उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देखिए, शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं उनके ऊपर भी संस्कृति असर डालती है। शिक्षा का अर्थ और उसके उद्देश्य किसी समाज या उनके विचारों, मूल्यों, प्रतिमान पर निर्भर करते हैं। जिस समाज के जैसे विचार, जैसे मूल्य होंगे ना, वैसी ही शिक्षा वहाँ पर देंगे। मतलब वहाँ की शिक्षा भी वैसी होगी। और ये जो विचार है, मूल्य है, ये कहाँ से मिलते हैं? ये हमारी संस्कृति से मिलते हैं। अनेक विदेशों में शिक्षा के उद्देश्य अपने अपने तरीकों पर आधारित हैं। जैसे रूस की शिक्षा व्यवस्था का बल नए मनुष्य के निर्माण पर है। मतलब रूस की जो शिक्षा है उसका उद्देश्य होता है कि भाई नए मनुष्य का निर्माण करना है, जो अपने खून और आत्मा से कैसा हो, कम्युनिस्ट हो। अमेरिका में शिक्षा का उद्देश्य समाजीकरण और प्रजातंत्रीकरण स्थापित करना है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि जैसी किसी देश के समाज की संस्कृति होगी वैसे ही वहाँ के शिक्षा के उद्देश्य होंगे।
आगे देखिए पाठ्यक्रम के ऊपर क्या इफ़ेक्ट है, इसका क्या प्रभाव है। शिक्षा के उद्देश्य हम लोग पाठ्यक्रम से प्रभावित करते हैं। जैसे हमारे उद्देश्य होते हैं शिक्षा के, उसी हिसाब से हम लोग करिकुलम बना देते हैं। यह पाठ्यक्रम भी समाज की संस्कृति के अनुरूप ही निर्मित होता है। अर्थात दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, किसी समाज का शैक्षिक पाठ्यक्रम उस समाज के सांस्कृतिक मूल्यों पर निर्भर करता है। साथ ही मूल्यों की पहचान भी हो जाती है। शिक्षा व्यवस्था समाज की संस्कृति आवश्यकताओं को, मतलब समाज की जो सांस्कृतिक आवश्यकताएँ हैं उसी को पाठ्यक्रम में जोड़ती है और उसे पूरा करने का प्रयास करती है। आवश्यकता पड़ने पर पाठ्यक्रम में समय समय पर बदलाव भी किया जाता है। तो हम लोग पाठ्यक्रम का जो निर्माण है वो कैसे करते हैं, जो हमारे शिक्षा के उद्देश्य होते हैं उनको पूरा करने के लिए हम लोग पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं। तो हमारे जो शिक्षा के उद्देश्य होते हैं वो हमारी संस्कृति के अनुसार अलग अलग होते हैं। आगे है शिक्षण विधियाँ। तो संस्कृति शिक्षण विधियों पर भी अपना असर डालती है। शिक्षण विधियों का संस्कृति पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। पुराने समय में शिक्षा प्रसार एवं शिक्षा को इनका जो यहाँ पर क्या आएगा का केंद्र जो है वो अध्यापक होता था। पुराने समय के अंदर शिक्षा का प्रसार, शिक्षा प्रसार और शिक्षा का जो है वो केंद्र कौन होता था? टीचर होता था, जो बच्चों की रुचि और आवश्यकता के अनुरूप नहीं होता था, अर्थात ज़बरदस्ती ठूसना या रट्टा लगवाता था या रट्टा लगाना उसका काम होता था लगवाना। लेकिन समय के बदलाव के अनुसार आज शिक्षा का केंद्र विद्यार्थी है, न कि अध्यापक। आज समाज के विद्यार्थियों हैं, विद्यार्थी जो हैं उनके निर्धारित शैक्षिक अनुभव, प्रोग्रामों, रुचियों, आवश्यकताओं, अभिरुचियों, समस्याओं, इन सब का क्या है ध्यान रखा जाता है और उनका समाधान भी सहज ढंग से किया जाता है। अतः आज शिक्षा विद्यार्थियों को वर्तमान एवं भविष्य में प्रभावी रूप से तैयार करने का माध्यम है। तो यहाँ पर भी क्या है, संस्कृति का प्रभाव पड़ता है। आगे है अनुशासन। संस्कृति अनुशासन की अवधारणा को भी प्रभावित करती है। आज के युग में जीवन के लोकतांत्रिक मूल्य को स्वीकार किया जा रहा है। इन मूल्यों का विश्व में सम्मान हो रहा है। अतः आज विश्व की संस्कृति को बनाए रखने के लिए प्रभावशाली अनुशासन की आवश्यकता है।
इस संस्कृति द्वारा मानव एवं समाज को सुसंस्कृत बनाया जा सकता है। यह तभी संभव है जब समाज में क्या हो, अनुशासन हो। आगे देखते हैं पाठ्य पुस्तकों पर प्रभाव। सांस्कृतिक मूल्यों का पाठ्यक्रम पर अत्यधिक प्रभाव होता है। शिक्षा के पाठ्यक्रम का निर्माण इन सांस्कृतिक मूल्यों पर आधारित होना चाहिए। सांस्कृतिक मूल्यों, आदर्शों तथा नैतिकता को पाठ्यक्रम में शामिल करके विद्यार्थियों के मन की प्रवृत्ति विरोधी नहीं बनती। संस्कृति ही विद्यार्थियों के भविष्य का मार्गदर्शन करती है। तो यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर देखिए हमने हेडिंग डाली है पाठ्य पुस्तक पर प्रभाव। तो जो पाठ्यक्रम होता है हमारा, उसमें दोनों चीज़ें होती हैं, पाठ्य पुस्तक भी होती है और को करिकुलर एक्टिविटी भी होती है। तो हम लोग पाठ्यक्रम के को मतलब पाठ्यक्रम के हिसाब से ही हम लोग पुस्तकें बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो है पाठ्य पुस्तकों पर भी इससे प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर हम लोग एक दो लाइन और लिख सकते हैं कि जो पाठ्यक्रम है उसका हम लोग क्या है, उसी के हिसाब से पाठ्य पुस्तकों का निर्माण किया जाता है और फिर पाठ्य पुस्तकों पर भी संस्कृति का प्रभाव देखा जा सकता है। आगे देखिए स्कूल के प्रतिमान, जो मॉडल होता है स्कूल का, उसके ऊपर भी असर पड़ता है। संस्कृति का जो प्रभाव है वो स्कूल के प्रतिमानों पर भी पड़ता है। किसी स्कूल की जितनी भी सामूहिक गतिविधियाँ होती है, प्रोग्राम होते हैं, समाज के उन सांस्कृतिक आदर्शों और मूल्यों के अनुसार ही आयोजित होते हैं जिसके अंतर्गत स्कूल स्थापित किए गए हैं। मतलब जहाँ जिस समाज में स्कूल होगा तो वहाँ की क्या संस्कृति है, उसी के हिसाब से स्कूल के अंदर जो फंक्शंस होंगे या कोई एक्टिविटीज़ वगैरह होगी वो उसी के हिसाब से होगी। अतः स्कूल समाज के उन सांस्कृतिक प्रतिमानों को बढ़ाने और उनको सुधारने और विकास करने का केंद्र है। यहाँ पर बदलने आएगा, मतलब उसको बदल भी सकता है। स्कूल जो है सांस्कृतिक प्रतिमानों को बढ़ाएगा, उनमें कुछ सुधार करेगा, उनमें बदलाव करेगा, जो कि समाज कल्याण और श्रेय के लिए जो बनाए गए हैं।
इसके बाद देखिए ये सातवां नंबर है इसका, यहाँ पर ये मिसप्रिंट दिखा रहा है। संस्कृति का अध्यापक के ऊपर भी असर पड़ता है। कैसे? प्रत्येक विद्यार्थी का अपना एक निजी जीवन दर्शन होता है। जिस समाज का टीचर अंग होगा उसी के हिसाब से उसके सांस्कृतिक मूल्य आदर्श होंगे। अब उस अध्यापक के अच्छे व बुरे आदर्शों को विद्यार्थी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बच्चे सीखते ही हैं। अब यह बिल्कुल सही है कि अध्यापक के जो आदर्श हैं वे ही समाज और देश की संस्कृति को बनाए रखने में सहयोग देते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि अध्यापक संस्कृति का संरक्षक, मध्यस्थ और निर्माता होता है। तो इस वीडियो के अंदर हमने संस्कृति क्या होती है, संस्कृति की परिभाषा, संस्कृति और शिक्षा में क्या संबंध होता है और संस्कृति जो है वो शिक्षा के ऊपर कैसे अपना प्रभाव डालती है, इन सबको हमने डिटेल में डिस्कस किया है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर डालिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।